जी बोल रहा हूँ बैट के हाथों को सैनिटाइज करते हैं हमने सब चीज़ा अबसर्फ करी है और कमेंडिबल जॉब दन भाई यू सर थैंक यू सो मच अब तेकि मैं क्या मैं सब को बोलूँगा कि सब लोग जो हैं मास्क पहने सैनिटाइज करते रहें और इवन हमारे ओफिस में भी जो लोग हैं वो पॉपर इसका गाहा रख रहें मैं तो हर 20 मिट में हाथ धुते हैं रहता हूँ और बिना मास्क करते निकलता ही नहीं हो क्या बाद थैंक यू सो मच बहुत शुक्रिया हम ना आज शाम को आपके घर पे तकरीबन 10 मास्क और कुछ सानिटाइजर की बॉडल वगरे भेज रहे ठीक है ना सर जरूरत होगी नहीं सर मुझे जरूरत नहीं है मेरे पास है जरूरत है सर जरूरत है नहीं सर है मेरे पास मैं बता रहा हूँ सर जरूरत है सर आपको नहीं सर आपको नहीं सर आपके पापा को जरूरत है आपके पापा जो है वो हर दिन सुबर निकलते है कभी सबजी लाने के लिए कभी दूद लाने के लिए यहां तक कि आपकी दवाईयां लेने के लिए भी आप नहीं वो घर से बाहर निकलते हैं ठीक है उनके पास शायद मास्क नहीं है वो हमेशा रुमाल बांद करके रखते हैं और किसी दिन अगर रुमाल भूल जाते हैं तो वो अपनी टी-शर्ट को ऐसे करके बाहर निकलते हैं उनकी उम्र हो गई है सर इम्मिनिटी थोड़ी सी कम हो गई है पर क्या फरक पड़ता है ना बाप है बाप जो होते हैं वो सब कुछ समभाल लेते हैं आपने अपनी सुरक्षा के लिए सारी तैयारियां कर ली सर पर उसके बारे में एक बार भी नहीं सोचा जिसने उंगली पकड़के आपको चलना सिखाया था जब आपको सर्दी लगती थी तो रात बर आपके सीने पे वो मलम लगाते थे आपको अपने सीने पे लिटाते थे ताकि आपका सीना गर्म रहे वो चाहते हैं कि आप काम्याब हों लेकिन आपकी काम्याबी देखने के लिए वो जिन्दा भी तो रहने चाहिए ना सर मैं कह रहा हूँ सर देखो अब अगर ख्याल नहीं रखोगे ना तो कब ख्याल रखोगे ठीक है और सबसे इंपॉर्डन बात है कि वो ना कभी आपको आकर कि बोलेंगे नहीं है ना कभी आपको आगर के बोलेंगे नहीं कि उनको भी चाहिए उनको भी ज़रूरत है वो घर से बाहर निकलते हैं उनके लिए बहुत रिस्क है ना सर I hope कि आप समझ पाएं मैं RJ Praveen वो रहा हूँ Red FM 93.5 से और मैंने इस पूरी conversation का वीडियो बनाया जो मैं upload भी करना चाहता हूँ लेकिन अपनी permission के साथ में और आपके नाम को मैं बीप कर दूँगा ताकि लोगों को पताना चले कि मैं किन से बात कर रहा था लेगिन अपनी परमिशन देन या उन्ली आ बतार हूँ खाएं लेडियो बनाया तो प्लीज आप कर सकते हैं कोई कोई शो नहीं है और यूडर्सयोंग है और यूप आप करेंगे जो आपने कहाँ बिलकुल सर्माइज अभी आभी इस पार का गाला हुमाँ सुक्त में आपके बिना बोले वो आपकी सारी बाते समझ जाते थे आप बार ही आपकी है कि उनके बिना बोले आप उनकी सारी बातों को समझे थैंक यू सो मच पर वाचिंग दे विडियो थैंक